सो, आज इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं technical analysis. क्या देखकर हम trade करते हैं। हम जब किसी स्टॉक को खरीदते हैं तो दो तरीके की एनालिसिस होती है। एक होती है हम कंपनी के फंडामेंटल्स देखते हैं और फिर उसमें इन्वेस्टिंग डिसीजन लेते हैं। दूसरा होता है हम price action को देखते हैं, हम टेक्निकल्स को देखते हैं, जिससे हम अनुमान लगाते हैं कि यहां से भाव बढ़ेगा या गिरेगा। सो, अगर आपको भी trading करनी है, स्टॉक्स खरीदने हैं, technical analysis करनी है, तो आप बिल्कुल परफेक्ट वीडियो पर आ गए हो। वेल, ये एक सीरीज चल रही है जिसमें मैं अपने छोटे भाई को step by step stock market सिखा रहा हूँ। सो, आज इस वीडियो में आपको बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है और मैं आपको बता सकता हूँ इतने आसान शब्दों में मैं आपको समझाऊंगा जो शायद ही आपको पूरे इंटरनेट पर कहीं पर मिलेगा। सो, अगर आपको technical analysis सीखनी है, आप बिल्कुल शानदार वीडियो पर आ गए हो। हम बिल्कुल स्टार्टिंग से शुरू करेंगे। सो, विभू, अभी तक आपने काफी कुछ समझ लिया।
हम्म।
आज हम ये देखना चाहते हैं कि जब भी हम किसी स्टॉक को, या जैसे यहाँ पे ईटीएफ है या IT का ईटीएफ है, हम खरीदने का डिसीजन लें तो क्या देखकर डिसीजन लें, हमें कैसे पता लगेगा कि प्राइस कहाँ तक जा सकता है, कहाँ तक गिर सकता है, क्या ये सही समय है कि गलत समय है।
ठीक है।
तो सबसे पहला काम हम क्या करते हैं, हम हमेशा भागते हुए घोड़े पर दाव लगाते हैं।
ठीक है।
भागते हुए घोड़े का मतलब क्या होता है, ऐसी चीज जिसकी चलने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा है, जो चीज अभी भाग रही है। हम गिरते हुए चाकू को या गिरती हुई तलवार को पकड़ने की कोशिश नहीं करते।
ठीक है।
So we do not catch the falling knife. हमें चाहिए जो घोड़ा भाग रहा है उसे चने खिलाओ, ठीक है।
ठीक है।
तो जो स्टॉक भाग रहा है या जो स्टॉक की जगह, मैं तो ईटीएफ इन्वेस्टर हूँ, तो ईटीएफ मुझे लग रहा है यहाँ से अच्छा मिल सकता है, ये सही भाव पे मिल रहा है, तो कौन सा सही भाव होगा, हम क्या एनालिसिस करें। तो ईटीएफ तो आपको पता है कि एक बास्केट ऑफ स्टॉक्स है। सो अभी क्या है कि अगर हम निफ्टी को देखें, ठीक है, निफ्टी, बैंक निफ्टी, हम सेंसेक्स ये सब देखते हैं।
हम्म।
सो निफ्टी देखिए ऑलमोस्ट अपने ऑल टाइम हाई पर है, ठीक है।
हम्म, ठीक है।
सो ये जो आप एक डिप देख रहे हो, ये तो आपको पता है कि न्यूज़ की वजह से है, इलेक्शन रिजल्ट्स की वजह से था ये, और मार्केट पूरा पूरा रिकवर कर चुकी है। सो इसकी हम अभी इतनी चर्चा नहीं करेंगे क्योंकि ये जो रिजल्ट्स हैं, पैनिक लाइक सिचुएशन है या फिर इवेंट्स हैं, ये रेयर होते हैं, ये साल में कुछ दिन होते हैं।
हम्म, ठीक है।
बट अल्टीमेटली कौन सा पैटर्न मार्केट में चल रहा है, उस पैटर्न को हम आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं।
हम्म, ठीक है।
सो technical analysis में बहुत सारी चीजें आती हैं। सबसे पहले price action आता है, और price action के लिए हम सबसे पहले देखते हैं कि ट्रेंड कौन सा चल रहा है। तो अगर मैं आपको कुछ भी ना बताऊं, मैं बस अगर आपको यहां तक का चार्ट दिखाता तो आप क्या बोलते हैं, यहां से लेके यहां तक प्राइस ने क्या किया, ऊपर गया है।
हम्म। ऊपर हुआ है, बढ़ा है,
और अगर मैं यहां से लेके यहां तक बोलूं तो प्राइस ने क्या किया, गिरा है।
कम हुआ है, गिरा है, दोबारा बढ़ता हुआ दिख रहा है।
और अभी क्या दिख रहा है, दोबारा, तो इतना तो आंखों से दिख रहा है।
हाँ।
यही हमें चार्ट में देखना होता है।
ठीक है।
अब इसके लिए टेक्निकल एनालिस्ट क्या करते हैं, वो सबसे पहले बनाते हैं ट्रेंड लाइन, जिससे वो आइडेंटिफाई करते हैं ट्रेंड कौन सा चल रहा है।
अच्छा।
तो ये ट्रेंड लाइन का टूल है।
हम्म, ठीक है।
हम क्या करते हैं विभू, जब भी हम ट्रेंड लाइन बनाते हैं, मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, जब ये आज मैं ट्रेंड लाइन बनाना सिखा रहा हूँ, जब मैं खुद सीखना चाहता था तो मुझे कोई सिखाने वाला नहीं था, तो मुझे विभू ये भी नहीं पता था कि ट्रेंड लाइन कैसे प्लॉट करते हैं। मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ, ठीक है।
अच्छा।
मैं यहाँ से लेके ये एक ट्रेंड लाइन बनाता हूँ, ठीक है। ये हमने एक ट्रेंड लाइन बनाई है।
ठीक है।
अब ये मैंने बीएसई के चार्ट पे बनाई है, मैं यहाँ पे एक और चार्ट खोलता हूँ।
हम्म।
अब ये थोड़ा सा है सेम चीज़, I T E T F ही है, बीएसई और एनएसई के चार्ट में फ़र्क होता है।
हम्म। ठीक है।
ई स्टॉक्स के लिए एक अलग बात है, स्टॉक्स में एनएसई के चार्ट बिल्कुल क्लीन होते हैं, बट ईटीएफ में मुझे बीएसई के चार्ट बेटर लगते हैं, इसमें नॉइस कम मिलता है।
ठीक है।
देखो आपको सेम चीज़ का चार्ट अलग दिख रहा है, सेम चीज़ है, प्राइस भी सेम है, बिल्कुल सेम है।
हाँ। हम्म।
अगर आप देखोगे पैंतीस रुपये पंद्रह पैसे, पैंतीस रुपये फोर्टी एट, ये रेयर होता है, बीएसई में प्राइस कम ही दिखेगा आपको। ऑल्दो एनएसई का जो प्राइस है वो आपको मिल जाता है, तो क्लोजिंग प्राइस है, कोई फर्क नहीं पड़ता।
अच्छा।
तो अभी अगर मैं यहाँ पर जाकर ट्रेंड लाइन बनाता हूँ, ठीक है, मैं एनएसई के चार्ट पे बना रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने एक ट्रेंड लाइन बनाई है विभू।
हम्म।
हम ट्रेंड लाइन कैसे बनाते हैं, हम ना जो लोज हैं मैक्सिमम डॉट्स को कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं।
अच्छा।
अब आपका एक सवाल आ सकता है कि भैया ये भी तो एक लो है,
हाँ।
तो मैं ट्रेंड लाइन को यहाँ क्यों नहीं बना रहा हूँ,
ठीक है।
मैं इसे यहाँ क्यों बना रहा हूँ। ये एक बहुत छोटी सी चीज़ है। ट्रेंड लाइन बनाना बहुत सब्जेक्टिव होता है। सब्जेक्टिव मतलब हर कोई अपने अकॉर्डिंग बनाता है।
हम्म हम्म।
बट आज मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि जो हम ट्रेंड को पकड़ने की कोशिश करते हैं उसके अंदर हम मैक्सिमम डॉट्स को या मैक्सिमम लोज को कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं।
ठीक है।
तो कोई एक आधा लो अगर इसके नीचे जाके वापस कैंडल आ गई तो क्लोजिंग उसने इसके नीचे नहीं दी है, तो हम उसे इग्नोर कर सकते हैं।
हम्म। हाँ हाँ।
ऑल्दो बीएसई के चार्ट पे ये वाला मुझे विक दिख ही नहीं रहा,
अच्छा।
तो वो प्राइस की जो ये ये क्यों आया कि कुछ सौदे यहाँ तक गए थे, ठीक है, वो एनएसई पर गए थे, बीएसई पर नहीं गए थे, तो इसलिए बीएसई और एनएसई का चार्ट अलग होता है, ठीक है।
हम्म ठीक है। हम्म ठीक है।
तो अब यहाँ पर अगर आप देखते हो, ये जो मैंने ट्रेंड लाइन प्लॉट करी है, इससे मुझे पता लगता है कि प्राइस ऊपर जा रहा है, तो मैं मैक्सिमम डॉट्स को कनेक्ट करने की कोशिश करता हूँ, ठीक है।
हम्म। ठीक है।
अब क्या हो रहा है, यहाँ पर ट्रेंड लाइन टूट गई, प्राइस ट्रेंड लाइन के नीचे आ गया और इसने क्लोजिंग कर दिया, तो इसका मतलब क्या है, ट्रेंड, तो आपने यहीं पर पकड़ लिया कि प्राइस गिर सकता है।
हम्म। चेंज हो गया। हम्म ठीक है।
तो आइडियली जो लोग technical analysis को फॉलो करते हैं वो इस जगह पर जाकर डिसीजन लेते हैं कि हमें स्टे रखना है, यहाँ पर रुकना है, स्टॉक्स को या ईटीएफ को होल्ड करना है या फिर बेच देना है।
हम्म हम्म।
तो अगर किसी ने यहीं पर बेच दिया तो वो अभी भी प्रॉफिट में ही है, क्योंकि प्राइस अभी भी उस लेवल तक नहीं आया है।
हम्म ठीक है। ठीक है।
अब हम तो आ...
अच्छा यहाँ पर मेरा क्वेश्चन है, जैसे यहाँ पे ट्रेंड लाइन तोड़ी, फिर दोबारा ऊपर गया उसके पास, तो फिर
हाँ। परफेक्ट, हाँ वेरी गुड। तो अभी क्या है, हर कैंडल के अंदर एक लो,
नहीं, अगर हम यहाँ तक ना देखें, हम जस्ट यहीं तक देखें, दोबारा ऊपर तक गया।
ये लो यहाँ तक देखो, ये लो यहाँ तक देखो, ठीक है, परफेक्ट है।
हाँ ठीक है, परफेक्ट है।
अब आप, अब आपका सवाल है कि नीचे आया, ठीक है, ये वाली कैंडल, ये जो होती हैं पिन कैंडल्स होती हैं, अभी मैं इसे आपको नाम नहीं बताऊंगा, कैंडल स्टिक जब हम समझेंगे तो हम, हम कैंडल्स के नाम अलग से समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है।
नीचे आया। हम्म, ठीक है।
तो कई लोग बोल सकते हैं अभी ये हैमर हो सकता है, ठीक है।
हम्म।
तो हैमर है या अगर ये टॉप पर इसी तरीके का बना बनेगा तो हैंगिंग मैन है, क्या है, अभी उसके ऊपर बात नहीं कर रहे। हम बोलते हैं जिस कैंडल के अंदर शेडो लंबी होती है वो पिन कैंडल्स होती हैं, तो ये नॉन डिसाइसिव कैंडल्स होती है।
अच्छा। ठीक है।
इसका मतलब है इसके बाद कुछ भी हो सकता है। तो अगर इसके नीचे की क्लोजिंग मिल जाती है मुझे इस प्राइस के नीचे, तो मुझे कंफर्म हो जाता है कि भाई ट्रेंड ऊपर नहीं जाएगा।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
ऑल दो जो आपने सवाल पूछा, हमें ये जो रेड कैंडल होती है विभू, ये ईटीएफ की जो कैंडल्स होती है ना, ये स्टॉक से अलग होती हैं, ठीक है।
हम्म।
थोड़ा सा कैंडल तो अपना काम वही करती है। कैंडल का मतलब क्या होता है, अगर कोई रेड कैंडल है तो इसका मतलब प्राइस खुला ऊपर था और क्लोजिंग नीचे आई है, बस इतना ही होता है, ठीक है।
हम्म। नीचे आ गई, ठीक है। ठीक है।
तो अलग मतलब इन द सेंस क्या होता है कि जो स्टॉक्स होते हैं उसमें लिक्विडिटी बहुत ज़्यादा होती है। ईटीएफ में कंपैरेटिवली लिक्विडिटी कम होती है। लिक्विडिटी का मतलब क्या होता है, बाय और सेल की ट्रांजैक्शन वॉल्यूम, बस इतना ही फर्क है, ठीक है।
हम्म, ठीक है।
तो मैं कहने का मतलब क्या है कि यहाँ पर आपको रेड रेड बहुत ज़्यादा दिख रहा है, वो तो उससे रेड इतना ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए आंखों को, ठीक है। जैसे यहाँ पे तो सिर्फ रेड ही रेड दिख रहा है, इसका मतलब सिर्फ सेलिंग जा रही है, ऐसा ऐसा ईटीएफ में नहीं बोलना चाहिए।
हम्म।
एनीवेज, तो आपका मतलब यहाँ पर ये जो था, मैं इसका आंसर दे रहा हूँ। हमें देखना क्लोजिंग आई, तो क्लोजिंग विभू प्राइस ओपन ऊपर हुआ था तो क्लोज नीचे हुआ होगा, तो अभी ये ट्रेंड लाइन के नीचे ही है, तो ऊपर आ गया इससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
हाँ। नीचे हुआ है। अगर क्लोज ऊपर हुआ होता?
क्लोज ऊपर होता तो ट्रेंड लाइन के ऊपर प्रॉपर कैंडल इस तरीके की चाहिए मुझे कि वापस ये नीचे से घूम के फिर से ऊपर आ जाए और यहाँ पर एक क्लोजिंग ऊपर की तरफ आ जाए, तो फिर कह सकते हैं कि वो फॉल्स ब्रेकडाउन था।
अच्छा। ठीक है। अच्छा।
हाँ, फिर फॉल्स ब्रेकडाउन था, ठीक है।
ठीक है।
अभी क्या हुआ है, तोड़ दिया और क्लोजिंग नीचे की तरफ कंफर्म कर दिया है। यहाँ पर ये जो कैंडल्स हैं इन्होंने कंफर्म कर दिया, इस कैंडल पर जाके तो मैं क्लियर हो चुका हूँ। इनफैक्ट ये जब नीचे आ गया ना, ये वाली भी जो कैंडल नीचे आ गई है, ये क्लियर है कि ये नीचे की तरफ इंडिकेट कर रहा है।
हम्म हम्म। अच्छा।
अभी एग्जाम्पल के लिए ईटीएफ है, ये स्टॉक भी हो सकता था।
हम्म।
तो अभी तो मैं एक एग्जाम्पल देना, उसके बाद मैं आपके सामने दस स्टॉक्स खोलूंगा और आपको बताऊंगा यहाँ पर क्या दिख रहा है आपको, ठीक है।
ठीक है।
तो अब क्या होता है, अब आपको यहाँ पर एक थ्योरी समझनी पड़ेगी, इसलिए क्वेश्चन ज्यादा आएंगे वरना आपके। आपने चार्ल्स डाउ का नाम सुना है?
आप ही के मुँह से सुना है।
ठीक है, तो चार्ल्स डाउ ने एक थ्योरी दी थी, डाउ थ्योरी।
अच्छा।
तो चार्ल्स डाउ ने क्या बोला कि प्राइस कभी भी सीधा ऊपर नहीं जाता, अगर प्राइस को ऊपर जाना होगा तो एक पैटर्न फॉलो करेगा।
अच्छा।
वो पैटर्न क्या है कि प्राइस पहले ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा।
ठीक है।
तो पहले प्राइस इनने एक हाई बनाया, फिर एक लो बनाएगा, फिर एक हायर हाई बनाएगा, फिर एक हायर लो बनाएगा। मतलब ये ये जो लो है, ऊपर से प्राइस नीचे तो आ गया, बट पहले वाले लो से तो ये ऊपर ही था, फिर ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा।
हम्म। हाँ हाँ।
जब तक ये पैटर्न चल रहा है हायर हाइज और हायर लोस का, तो ये एक अप ट्रेंड इंडिकेट करता है।
हम्म। अच्छा।
बट जैसे ही ये टूटेगा पैटर्न, ठीक है, तो वहां से ट्रेंड रिवर्स हो जाएगा।
हम्म। अच्छा।
तो ये डाउ थ्योरी होती है।
ठीक है।
अब आप तो सिर्फ चार्ट देखते हो, कैंडल चार्ट, ज्यादातर लोग कैंडल्स देखते हैं। तो एग्जाम्पल के लिए अगर आप यहाँ पर देखो, ये एक विक आई थी, ठीक है।
हम्म।
अब ये विक पे मैं एक लाइन लगा रहा हूँ, ठीक है, ये विक मतलब ये यहां तक लो मारा था, लाइन लगा दी मैंने।
ठीक है। हम्म हम्म।
जैसे ही मैं ये चेंज करूंगा, लाइन चार्ट करूंगा, कहाँ गई वो विक?
अच्छा, इसमें विक नहीं दिखाते कितना लो गया।
हाँ लो नहीं दिखाते, इसमें क्लोजिंग टू क्लोजिंग बेसिस होता है कि उस दिन का क्लोज कहाँ पर था।
ठीक है।
तो ये दिखा रहा है कि आज का क्लोज यहाँ पर है, एग्जाम्पल, ठीक है।
हम्म ठीक है।
अब इस लाइन की कोई सिग्निफिकेंस नहीं है, मैं आपको सिर्फ दिखाना चाहता था। मैं दोबारा से कैंडल्स पे आ जाता हूँ तो आपको वो दोबारा से विजिबल हो जाएगी, ठीक है।
हम्म ठीक है।
तो अलग अलग तरीके के चार्ट को देखने के तरीके होते हैं। तो एक बार चार्ट होता है, एक आपका कैंडल्स होता है, एक हॉलो कैंडल्स होता है। कुछ लोग हैकनाशी चार्ट देखते हैं, ये हैकनाशी है। सो, हम जनरली क्या देखते हैं, हम कैंडल्स देखते हैं और हम लाइन चार्ट देखते हैं। ये ज़्यादातर लोग ये देखते हैं।
ठीक है।
कुछ लोग ट्रेंड को देखने के लिए हैकनाशी भी देखते हैं।
अच्छा।
तो हैकनाशी में क्या होता है, इसमें नॉइस कम होती है, इसमें ग्रीन ज़्यादा दिख रहा होगा। आप देखो एक सीक्वेंस में ग्रीन दिखता रहेगा, फिर एक सीक्वेंस में रेड दिखता रहेगा।
हम्म।
तो ये भी ट्रेंड बताने की कोशिश करता है।
अच्छा।
अगर लगातार आपको रेड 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 दिख रहा है तो इसका मतलब है कि यहाँ पे ट्रेंड जो है वो दिखाने की कोशिश कर रहा है और कुछ नहीं है, ठीक है।
ठीक है।
एनीवेज, तो अभी हम कैंडल्स पर आ जाते हैं वापस। अब इसी तरीके से मैं अगर अब एक लाइन देखो, जब भी हम नीचे से ऊपर के लिए ट्रेंड लाइन प्लॉट करते हैं विभू, तो नीचे से ऊपर के लिए करते हैं, बट जब प्राइस गिर रहा होता है तो हमें अब क्या चाहिए, हमें एक हाई चाहिए और एक लोअर हाई चाहिए, ठीक है।
हम्म हम्म। हाँ। हम्म हम्म। हम्म ठीक है।
उसके बेसिस पे हम एक और लाइन प्लॉट कर सकते हैं जो कि हमारी डाउन ट्रेंड की लाइन होगी, बट डाउन ट्रेंड की लाइन हमेशा ऊपर से नीचे लेते हैं।
ठीक है।
तो अब मैं ऊपर से लेके नीचे के लिए लूंगा। अब देखो क्या चाहिए मुझे, मुझे बेसिकली मैक्सिमम डॉट्स को कनेक्ट करना है।
ठीक है।
तो मैक्सिमम क्लोजिंग्स या मैक्सिमम हाई, उधर हम मैक्सिमम क्लोजिंग या मैक्सिमम लोज कनेक्ट कर रहे थे।
हम्म हम्म।
तो यहां पर मैं अगर इस तरीके से एक लाइन खींचूं तो ये इसे कनेक्ट कर रही है, इसे कनेक्ट कर रही है, यहां पर कनेक्शन आ रहा है। तो ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा एक डाउन ट्रेंड हो गया।
ठीक है। ठीक है।
जब तक प्राइस इसके नीचे चल रहा है ट्रेंड डाउन है। अब क्या हुआ विभू, कुछ टाइम से तीन तरीके के ट्रेंड हो सकते हैं, या तो अप ट्रेंड हो सकता है, या डाउन ट्रेंड हो सकता है, या फिर साइडवेज ट्रेंड हो सकता है।
हम्म ठीक है। ठीक है।
अब साइडवेज ट्रेंड हम ट्रेंड लाइन की जगह एक और चीज से निकालते हैं। अब क्या है कि प्राइस ने ट्रेंड लाइन के ऊपर तो आ गया, बट ऊपर बहुत तेजी से नहीं जा रहा।
हम्म। हाँ हाँ।
अब क्या होता है, जब भी मुझे ऊपर के लिए ट्रेंड लाइन लगानी है तो मुझे क्या चाहिए, अब मुझे एक और लो चाहिए, बट वो इस लो से ऊपर होना चाहिए।
अच्छा। ठीक है।
तो अगर मान लो एग्जाम्पल है, मान लो मुझे यहां पर कहीं लो मिल जाता है, तो मैं क्या करूंगा, मैं ट्रेंड लाइन पकड़ के इस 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 लो से एक और मुझे यहाँ पे लो मिल गया, तो मैं एक ऐसे लाइन खींच दूंगा, तो मेरी एक ट्रेंड लाइन दोबारा शुरू हो जाएगी, ठीक है ना।
हम्म। हम्म हम्म। ठीक है। ठीक है।
अब पॉइंट आता है, अभी क्या चल रहा है, अभी अभी तो मेरे पास वो दोबारा से लो नहीं है, मैं ट्रेंड लाइन प्लॉट नहीं कर सकता।
हम्म।
तो तीसरा ट्रेंड होता है हमारा साइडवेज ट्रेंड।
अच्छा।
अब साइडवेज ट्रेंड के लिए हमें support and resistance समझना पड़ता है। पहली बात तो ट्रेंड लाइन भी support and resistance का काम करती है। अभी support and resistance क्या होता है, सपोर्ट का मतलब होता है जहां से प्राइस सपोर्ट लेकर ऊपर उठ जाए, और रेजिस्टेंस का मतलब होता है रोकना, कहां पर जाके प्राइस रुक सकता है।
ठीक है। अच्छा।
तो जब हम ट्रेंड लाइन की बात कर रहे थे, ये लाइन लगा दी थी हमने, तो प्राइस ऊपर तो गया, बट डाउन ट्रेंड में प्राइस नीचे गया, ऊपर आया, फिर नीचे गया, ऊपर आया, यहां से हमने एक ट्रेंड लाइन प्लॉट कर दी।
हम्म। हम्म।
अब प्राइस नीचे जाके कहां तक ऊपर आ सकता है, वो ट्रेंड लाइन के आसपास आएगा, फिर वो नीचे आया।
ठीक है।
अब ये ट्रेंड लाइन हमारे रेजिस्टेंस का काम कर रही थी, बट जब ये टूट गया, अब इसके ऊपर आके प्राइस आ तो गया है, तो इसकी सिग्निफिकेंस खत्म हो गई है।
हम्म हम्म। ठीक है।
अब हमारे लिए सिग्निफिकेंट क्या है कि प्राइस ने कहां से बाउंस बैक लिया।
ठीक है।
हम क्या करते हैं, हम यहाँ पर भी मैक्सिमम डॉट्स को कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं।
ठीक है।
तो अभी पीछे का छोड़ दो, अगर आप यहाँ पर देख रहे हो तो प्राइस यहाँ पे गिरा, फिर ऊपर आया, फिर गिरा, फिर ऊपर आया, फिर गिरा, ऊपर आया।
हम्म।
तो अभी क्या मैं यहाँ पर जाके एक लाइन प्लॉट कर सकता हूँ? ये मैं हॉरिजॉन्टल लाइन प्लॉट कर दी, ये अब सपोर्ट हो गया।
कर सकते हैं। ठीक है।
ठीक है, यहां पर आपको क्या मिल गया है, एक सपोर्ट।
एक सपोर्ट।
अब ये जो सपोर्ट है, इसका मतलब है अगर प्राइस ऊपर जाके फिर नीचे आया, ठीक है, अब ऊपर गया तो मैक्सिमम यहां पर सपोर्ट पे आएगा।
हम्म। ठीक है।
इसी तरीके से हमने बोला साइडवेज का कैसे पता लगेगा, जब ये नीचे से ऊपर जा रहा था तो बार बार ऊपर कहां तक जा रहा था, यहां पर जा रहा था।
हम्म हम्म।
देखो
ठीक है, तो इसमें हमें खरीदना कब है?
बहुत बढ़िया। अब क्या है इसने, अब क्या किया, तो ये ट्रेंड लाइन का सिग्निफिकेंस खत्म हो गया।
हाँ हाँ।
अब ये साइडवेज में फंस गया था, जैसे इसने इसे तोड़ा है, ये कंफर्म हो गया कि अब इसने अपना ट्रेंड चेंज कर लिया, अब साइडवेज में भी नहीं है, अभी अब ट्रेंड में है।
ठीक है। हम्म हम्म। अच्छा।
अब मेरे पास दो चीजें हो सकती हैं, या तो मैं इसे यहाँ पे भी खरीद लेता, तो क्या मैंने खरीदा?
ठीक है। नहीं।
आज नहीं खरीदा, बट जिस दिन आया था खरीदा था।
अच्छा।
ये देखो I T E T F, ठीक है, इसका भाव देखो क्या है, अभी लिया मैंने इसे थर्टी थ्री पॉइंट वन फाइव।
हम्म हम्म, ठीक है, इतने पे आपने खरीदा है।
यहाँ पे क्या रेट है?
Thirty three point one, zero point one, thirty three मान लेते हैं।
thirty three, thirty three, हाँ वो थोड़ा सा मतलब ऊपर नीचे तो मिलेगा, एग्जैक्ट यहाँ पे थोड़ी मिल जाएगा। तो थर्टी थ्री के आसपास मैंने यहाँ पे खरीदा।
हाँ ठीक है।
क्यों खरीदा? क्योंकि ये सपोर्ट था, ये बार बार यहाँ पे तीन बार सपोर्ट ले चुका है और मुझे सस्ता मिल रहा था ये।
बट फिर आपने यहाँ क्यों नहीं लिया, यहाँ भी तो था ना।
हाँ तो ठीक है, मैं देख रहा हूँ ना, यहाँ पे हो सकता है फिर से नीचे चला जाए, फिर ऊपर आया, फिर नीचे यहाँ पे।
अच्छा।
अब मैं इसका वेट कर रहा था, ऊपर जाने के बाद ये वापस यहाँ पे कब आएगा, अब खरीद लिया, अब पिक कर लिया।
ठीक है।
तो अब जैसे ही पिक किया इसे, ये ऊपर भागना शुरू कर दिया।
ठीक है।
तो कुछ लोग क्या करते हैं, कुछ लोग ब्रेकआउट ट्रेडर होते हैं, वो यहाँ पर खरीदेंगे, ठीक है।
अच्छा, तो कंफर्मेशन के बाद।
हाँ, कन्फर्म, अभी कंफर्मेशन क्या, ऊपर तो गया, फिर वो एक और कैंडल का वेट करेंगे रिट्रेसमेंट का, फिर ये चलना शुरू होगा तब लेंगे, ठीक है, वो उनकी चॉइस है।
हाँ। ठीक है। ठीक है।
बट मैं क्या देख रहा था भैया, अपने टॉप से ये मुझे अट्ठारह परसेंट नीचे मिल रहा है
हम्म। अच्छा।
और निफ्टी भाग रही है और आईटी नहीं भाग रहा, तो खरीद लो,
हम्म। ठीक है।
ठीक है, तो इसलिए खरीदा। और ऑल्दो मैं ईटीएफ में एवरेजिंग कर सकता हूँ, जो कि मैं स्टॉक्स में नहीं कर सकता, तो इसलिए अगर ये और नीचे जाता तो मैं और खरीदता, क्योंकि देखो मैक्सिमम अगर यहाँ से तोड़ता भी तो अगर पिछले एक साल पहले का भाव देखें तो ये यहाँ तक लास्ट है।
अच्छा। हम्म हम्म।
अगर ये और नीचे गिर जाएगा, मतलब मेरे पास कैपेसिटी है कि मैं खरीद सकता हूँ तो मैं इस भाव का भी वेट कर रहा था, कोई बात नहीं।
हम्म।
अगर ये यहाँ से नीचे भी टूट जाता तो आई वॉज़ नॉट स्पेक्यूलेटिंग, मैं स्पेक्यूलेशन नहीं कर रहा।
ठीक है।
ऊपर बढ़ गया तो कौन सा बेच दिया मैंने, अब ये पड़ा है क्योंकि सही भाव पे मिल गया, क्योंकि मैंने आपको बताया निफ्टी तो यहाँ पर ऑल टाइम हाई पर है, ये मुझे अभी भी नीचे मिल रहा है तो इसलिए मैंने खरीदा।
ठीक है। हम्म हम्म। अच्छा। हम्म।
ऑल्दो खरीदते कब है, जो जनरली हमारा रूल होता है, हमने बोला जब कोई भाग रहा होगा तब खरीदेंगे, यहाँ पर नहीं भाग रहा था, तो ये मेरी वैल्यू इन्वेस्टमेंट थी।
ठीक है।
तो दो तरीके के इन्वेस्टर्स होते हैं, एक होता है वैल्यू इन्वेस्टर, एक होता है मोमेंटम इन्वेस्टर्स।
अच्छा। ठीक है।
मोमेंटम इन्वेस्टर्स क्या होता है, वो मोमेंटम आने पे पकड़ते हैं। जैसे अब ये मोमेंटम कंफर्म कर रहा है, अब
अभी एक और जब कैंडल बनेगी अप ट्रेंड में तब करेगा कंफर्म ना?
देखो इसने तोड़ तो दिया है, कुछ लोग तो यहीं पे खरीद लेते हैं, कुछ लोग क्या करेंगे, हो सकता है इसके बाद एक और ग्रीन कैंडल बन जाए, तो तब भी इसके हाई पे निकलते ही खरीद लेंगे, या फिर वो रिट्रेसमेंट के बाद यहाँ पर सपोर्ट लेगा फिर चलना शुरू होगा, तो उनका कंफर्म हो गया है कि यहाँ पर हम खरीद लेंगे।
हाँ। ठीक है। हम्म हम्म। अच्छा। ठीक है।
तो ये मैं आप लोगों को मैं बिल्कुल क्लियर कर दूं, ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है, मैंने अपने लिए खरीदा, मैं आपको ये बता रहा था लॉजिक क्या खरीदने का। और ये ईटीएफ है तो स्टॉक्स तो है ही नहीं है, तो इसके अंदर स्टॉक्स हैं, इन्फोसिस, विप्रो, टीसीएस, ये सब इसके अंदर आ गए, टेक आ गए इसके अंदर।
हम्म ठीक है। हम्म हम्म। सारे टैग बड़े बड़े। ठीक है।
अब मैं टेक पे जाके बैठ नहीं कर रहा विप्रो कब चलेगा, जब चलेगा जब चलेगा, अगर इसमें गिरेगा तो मैं और खरीदूंगा, मेरी तो एवरेजिंग का रूल है।
हम्म हम्म। ठीक है।
बट पॉइंट क्या है कि ETF is a better investment.
हम्म हम्म। ठीक है।
अब यहां पर क्या हुआ, ये अब इसने ब्रेकआउट दे दिया है। तो दो तरीके के इन्वेस्टर्स होते हैं, एक होते हैं वैल्यू इन्वेस्टर्स जो सस्ता खरीदना चाहते हैं, तो यहाँ पर ये मैंने सस्ता खरीदा है।
ठीक है। वैल्यू इन्वेस्टर। ठीक है। ठीक है।
कुछ होते हैं मोमेंटम इन्वेस्टर्स जो यहाँ पर मोमेंटम पे खरीदेंगे, दोनों ही अच्छे होते हैं, दोनों दोनों में अलग अलग उनका होराइजन अलग हो सकता है।
ठीक है।
वैल्यू इन्वेस्टर का टाइम होराइजन ज्यादा होगा, मोमेंटम इन्वेस्टर हो सकता है सोचे यार जब तक मोमेंटम चल रहा है तब तक मैं इन्वेस्टेड हूँ, तो वो trading माइंडसेट भी ला के रख सकते हैं कि जैसे ही मोमेंटम हटेगा मैं बेच दूंगा।
हम्म ठीक है। अच्छा जैसे डाउन ट्रेंड में आएगा वो भेज देंगे।
हाँ आज मोमेंटम खत्म हो गया, किसी और में मोमेंटम पकड़ना तो स्विंग trade के लिए
बट वैल्यू इन्वेस्टमेंट में हमें ये नहीं पता ना कितने टाइम फ्रेम तक साइडवेज रहे।
यही तो खरीदना होता है। अब आप सोचो, इसका एग्जाम्पल देता हूँ मैं आपको। मैं किसी ऐसी चीज़ पे वेट लगा रहा हूँ, देखो मैं ज़्यादातर लोगों के हिसाब से समझाता हूँ, एक आदमी हर महीने पचास हज़ार पचास हज़ार पचास हज़ार पचास हज़ार कमा रहा है, जिसमें वो दस दस हज़ार पंद्रह पंद्रह हज़ार करके जोड़ सकता है।
हम्म। ठीक है। ठीक है। ठीक है।
अब पैसा तो तब बनेगा ना जब मैं इसमें मोटा पैसा डालूंगा, पैसा तो तब बनेगा ना, मैंने एक करोड़ का खरीदा होगा तो वो दस परसेंट चलेगा तो, तो दस लाख दिखाएगा, दस लाख का खरीदूंगा तो अगर वो चलेगा तो एक लाख दिखेगा, अगर मैं खरीदूंगा ही दस हजार का और वो दस परसेंट चल भी गया तो हजार रुपए मिलेंगे।
हम्म हम्म। हाँ सही बात है। हाँ ठीक है। एक लाख दिखाएगा। हम्म। हम्म।
तो एक आम आदमी को ऐसी चीज चाहिए होती है कि भैया वो नहीं चल रही तो मैं उसमें खरीदता रहूं और वो सही है।
क्योंकि ये आप गैम्बल नहीं कर रहे हो, कोई स्टॉक पे बैट नहीं लगा रहे हो, ये वोडाफोन आइडिया नहीं है।
हम्म हम्म। हाँ हाँ।
अगर इसमें कोई कंपनी परफॉर्म नहीं करेगी तो अपने वो वाली कंपनी आ जाएगी जो परफॉर्म करेगी। ईटीएफ में ही होता है, चेंज हो जाएगी।
चेंज हो जाएगी हाँ ठीक है।
तो इसलिए लोगों को वैल्यू इन्वेस्टिंग करते हुए सोचना चाहिए कि भैया अभी मैं डाउन ट्रेंड में नहीं लूंगा, ये तो कंफर्म है। अगर ये गिर रहा होता तो मैं बिल्कुल नहीं लेता, डाउन ट्रेंड से तो बाहर है।
ठीक है। ठीक है।
अब वो ऊपर नीचे ऊपर नीचे खेल रहा है।
हम्म।
अब मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूँ।
नहीं बट ये आपने यहाँ पे लिया, ये साइडवेज से और नीचे भी तो जा सकता था।
हाँ तो कह तो रहा हूँ, ये तो अगर मैं, हाँ तो मेरा तो, क्योंकि इसमें मेरा नुकसान होने के चांसेस बहुत कम है, पहले ही मैं सस्ता खरीद रहा हूँ।
अगर आप जाते तो और एवरेजिंग कर लेते हैं। ठीक है ठीक है, अब मैं समझ गया। ठीक है।
तो एक एग्जाम्पल और देता हूँ, ठीक है।
ठीक है ठीक है।
F M C G T F पे चलते हैं।
हम्म ठीक है।
आ, इसका भी चार्ट एन एस ई का है। एन एस ई पे क्या होता है, ये इतनी बड़ी बड़ी विक्स दिख जाएंगी आपको। तो अब ये ये जो ऊपर की विक्स और नीचे की विक्स, इन्हें तो आप इग्नोर कर दो, ठीक है, इन्हें बिल्कुल इग्नोर कीजिए आप, क्योंकि विक पे आप जाके आप सोचो मैं यहाँ पे जाके बेच देता, आप बेच नहीं पाते, ठीक है, तो ऐसा नहीं होता है।
हम्म ठीक है। सेलर नहीं मिलता कोई।
<laughs> नहीं नहीं, वो हो एक क्वांटिटी का सौदा हुआ है इसलिए वहां तक गया है, वो कोई एक्स अमाउंट की क्वांटिटी वहां पे सौदा हुआ है।
हम्म ठीक है।
अच्छा, अभी अगर मैं इस चार्ट को आपको दिखाऊं तो इस चार्ट पे आपको क्या दिख रहा है?
साइडवेज।
साइडवेज।
हम्म।
अब क्या दिख रहा था ये?
अब अप ट्रेंड है।
अप ट्रेंड है। अप ट्रेंड के बाद जाके हॉल्ट ले रहा है।
हम्म।
तो होता क्या है, एफएमसीजी काफी टाइम से नहीं चल रहा है। ये 2000 देखो 23, नीचे 2023 पे आ गए।
हम्म ठीक है। ठीक है, सात जुलाई।
23 से लेके 24 तक अच्छा नहीं चल रहा था, बहुत ज्यादा बढ़िया, मतलब ये कोई बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिटर्न नहीं दिया इसने।
हम्म ठीक है।
तो मैंने क्या करना है सिंपली, अगर मैं अभी हमेशा हम support resistance लास्ट से देखते हैं, तो यहां पर आपको दिख रहा है प्राइस ने कई बार होल्ड लिया, कई बार होल्ड लिया और एक यहां पर आके गिरा है।
हम्म।
तो मैं सिंपली दो लाइनें बना देता हूं, एक तो ये यहां से ये जो इसने हैमर टाइप की कैंडल बनाई है, पिन बताया था मैंने आपको, और एक मैं यहां पे बना देता हूँ, ठीक है।
ठीक है।
तो ये तो मेरा हंड्रेड परसेंट डिमांड जोन हो गया। अगर प्राइस, हाँ ये वाला एरिया, ये मुझे इस प्राइस में मिलता तो मैं पक्का खरीदता, ठीक है।
ये वाला एरिया। ठीक है। ठीक है।
क्या मैंने इसे खरीदा?
पता नहीं, देखना पड़ेगा।
अच्छा, ये मैं एक अकाउंट में दिखा रहा हूँ, तो मैं बहुत सारे अकाउंट में खरीदता रहता हूँ, ठीक है, इसमें भी होगा।
ठीक है।
ये रहा एफ एम सी जी, मेरी एवरेजिंग प्राइस क्या है वो फिफ्टी सिक्स, तो मैंने इसे इस जोन में कहीं खरीदा है, ठीक है,
फिफ्टी सिक्स। ठीक है।
बट ऐसा नहीं है, मैंने एवरेजिंग करी है, तो मैंने इसे नीचे भी खरीदा होगा। और ये ये अकाउंट मेरा जो है तो इसमें मैं छः महीने से पुराना अकाउंट नहीं है, तो जो भी खरीद रहा हूँ छः महीने के अंदर अंदर खरीद रहा हूँ।
ठीक है। अच्छा। ठीक है।
अब मैं क्या देख रहा था कि काफ़ी टाइम से ये देखो, अब ये एक रेंज हो गई, ठीक है, ये तो मेरा हंड्रेड परसेंट डिमांड जोन है, यहाँ पर मिलेगा तो मैं मोटा खरीदूंगा, यहाँ पर मतलब मुझे एक एग्रेसिव बाइंग करनी है अगर मुझे यहाँ पे मिलता तो।
ठीक है। ठीक है। ठीक है।
एफएमसीजी क्या होता है, ये डिफेंसिव होता है। जैसे अभी आपने देखा इलेक्शन के रिजल्ट के दिन, जिस दिन इलेक्शन के रिजल्ट आए मार्केट घुस गई, डिफेंसिव का मतलब क्या होता है, अगर मार्केट में कुछ दिक्कत भी आएगी तो इसमें ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं आएगी।
हम्म हम्म।
क्यों?
अच्छा।
मान लो कोविड आया तो लोगों ने क्या रोटी खाना छोड़ दिया, आशीर्वाद आटा लेना बंद कर दिया, हिंदुस्तान यूनिलीवर के प्रोडक्ट्स लेना बंद कर दिए, शैम्पू भी कर रहे थे लोग, पेस्ट भी कर रहे थे, तो सब कुछ उनका चल रहा था, है ना, डाबर भी यूज़ कर रहे थे।
हम्म। नहीं नहीं। नहीं नहीं। नहीं नहीं सब चल रहे थे। हाँ हाँ। हम्म हम्म।
तो ये सारे, मैं किसी कंपनी पे बैठ नहीं कर रहा। एफएमसीजी देखो, मार्केट टूटी है, ये देखो पाँच, ये ये आपकी चार जून, मैं एग्जैक्टली चार जून दिखाता हूँ, ये चार जून की आपकी कैंडल है, five point nine percent Nifty.
हम्म। ठीक है। ठीक है।
बैंक निफ्टी की देखो, बैंक निफ्टी गिर गया ऑलमोस्ट आठ परसेंट।
ठीक है।
एफ एम सी जी देखो, F M C G plus two point one seven percent, ये प्लस है।
अच्छा।
चार जून पर एफ एम सी जी दो परसेंट ऊपर था, ठीक है।
ठीक है।
इसके अंदर एक स्टॉक है हिंदुस्तान यूनिलीवर, वो भी ऊपर था।
हम्म। अच्छा।
तो F M C G stocks defensive stocks होते हैं। तो आपको अपना पोर्टफोलियो ऐसा बनाना चाहिए जिसके अंदर अगर मार्केट, जैसे अब मार्केट गिर रही थी, लोग कह रहे थे जी हमारा दस दस बीस बीस तीस तीस परसेंट का पोर्टफोलियो नीचे चला गया, ये जो पोर्टफोलियो बनाया हुआ है सिर्फ वन पॉइंट फोर या फाइव परसेंट नीचे गया था मैक्सिमम डिप पे।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। अच्छा। आठ परसेंट पे भी आपका खाली एक दो परसेंट गया।
हाँ हाँ, दो परसेंट भी नहीं गया, वन पॉइंट फाइव परसेंट गया वो, बिकॉज ऑफ द डाइवर्सिफिकेशन.
अच्छा।
तो मार्केट घुस गई, अपना कोई खास नुकसान नहीं हुआ।
ठीक है। ठीक है।
क्यों नहीं हुआ? क्योंकि एक तो इसमें आ, क्या डाइवर्सिफिकेशन अच्छा है, सिर्फ इंडियन इक्विटी में इन्वेस्टेड नहीं है।
हम्म हम्म।
ऑल्दो इंडियन इक्विटीज में जो चीज़ें गुजरी थी वो खरीदने का मौका था, मैंने बताया हुआ है, ठीक है।
हम्म।
तो ये मैंने एफएमसीजी का बताया आपको।
ठीक है।
तो अब एफएमसीजी यहाँ पर अभी आपको क्या दिख रहा है? अभी मैं बोलता हूँ क्या दिख रहा है आपको, ये अभी इसे ऊपर वाली विक को छोड़ दो, मैं आपको लाइन लाइन चार्ट दिखाता हूँ, लाइन ज़्यादा सही है, क्लोजिंग दिखाएगा।
अब ये इसने अपना वो तोड़ा है, रेजिस्टेंस तोड़ा है। आ, ये ठीक है।
व्हाट अब क्या दिख रहा है?
अभी रेजिस्टेंस है, दोबारा नीचे आ सकती है।
वेरी गुड, अब ये नीचे आ सकती है, ठीक है।
हाँ आ सकती है।
तो अभी क्या है, ये
जब तक ये ब्रेक नहीं होता तब तक नहीं कह सकता कुछ।
हाँ ये ऊपर जाएगा, फिर ऊपर जाने के बाद प्राइस दोबारा से रिट्रेस करता है, फिर ऊपर जाता है।
हाँ। हम्म। ठीक है।
तो मोमेंटम इन्वेस्टर्स कहाँ खरीदेंगे?
ऊपर जाने के बाद।
हाँ, और वैल्यू इन्वेस्टर्स के लिए ये वाला जोन था, वो हो सकता है इस इसके नीचे यहाँ पर भी किसी भी एवरेजिंग प्राइस पे खरीद सकते हैं।
ठीक है।
तो ये मैं आपको बता रहा हूँ, ये वो अब जैसे मैंने बोला किसी की पचास हजार रुपये महीने की सैलरी है, तो वो क्या कर सकता है, वो दस दस हजार दस दस हजार दस दस हजार करके इन्वेस्ट करता जा रहा है, करता जा रहा है, करता जा रहा है, जब फटेगा तो उसे रिटर्न आ जाएगी, ठीक है।
हम्म हम्म। ठीक है।
जो चीज भागती जा रही है, जैसे आपको यार मैं तो बैंक निफ्टी पे बैठ लूंगा यार, जैसे एग्जाम्पल बैंक बीस खरीदूंगा, ठीक है, बैंक बीस ई टी एफ, तो अब ये भागते जा रहे हैं
हम्म। हम्म। क्योंकि बैंक बढ़ रहे हैं।
बैंक, हाँ बैंकिंग शेयर्स के प्राइसेस बढ़ रहे हैं, ठीक है।
हम्म।
अब मैंने यहाँ पे लाइन चार्ट क्यों लगाया, थोड़ा सा ना नॉइस कम हो जाता है।
अब मैं जैसे यहाँ पर कैंडल्स पे दोबारा आ जाता हूँ, ये बैंक बीज है, तो बैंक बीज क्या, बैंक निफ्टी को खरीदना है तो मैं इसका ईटीएफ खरीद सकता हूँ। अब देखो क्या है, इसके अलावा क्या होता है, अब मैं यहाँ पर क्या होता है, जब इवेंट कभी भी आया ना विभू, उस दिन कोई price action काम नहीं करता, उस दिन इवेंट की न्यूज काम करती है।
हम्म। ठीक है।
ठीक है, आज अगर हो जाए जी देश के प्रधानमंत्री इस्तीफा दे रहे हैं, या फिर कुछ देश के ऊपर बात आ जाए, इंडिया पाकिस्तान, सब price action क्या है इधर उधर, कोई मतलब नहीं रह जाएगा, क्योंकि फिर न्यूज काम करेगी, है ना।
हम्म। ठीक है। ठीक है।
इंडिया ने चाइना पे हमला कर दिया, चाइना ने मतलब रिवेंज में कुछ कर दिया, तो उससे क्या होगा, यहां पर फर्क पड़ेगा, तो उसमें कोई price action काम नहीं करता।
ठीक है।
फिर आप कहोगे भाई ये कैंडल कहां से बन गई, ये क्या हो गया।
हम्म
अब देखो अगर मैं यहां पर देखूं तो अगर इसे हटा देते हैं एक मिनट के लिए, अभी तक आपको क्या दिख रहा है यहां पे, इसे भी हटा दो,
साइडवेज है बट हल्का अप ट्रेंड है।
ठीक है। तो हल्का अप ट्रेंड भी वो बहुत बड़ा अप ट्रेंड है, आप डेली टाइम फ्रेम देख रहे हो, हम सब कुछ डेली पे एनालिसिस कर रहे हैं।
ठीक है।
अगर मैं यहाँ पे एक ऐसी ट्रेंड लाइन बनाऊं तो क्या चलेगा, ठीक है, बट अब इसे मैं थोड़ा आगे खींच देता हूँ ट्रेंड लाइन को।
अप ट्रेंड है।
अब कोई मुझे कहेगा यार मैंने तो एनालिसिस बिल्कुल ठीक करी थी, कोई और कि भैया हमने तो ट्रेंड लाइन बनाई थी बट जी उस दिन बीजेपी को वोट कम मिले और मार्केट घुस गया, तो वो एक टाइम के लिए क्या देखेगा कि यार ये तो लाइन जो है ना ये तो टूट गई, ट्रेंड चेंज हो गया, वो न्यूज है।
हम्म। हाँ हाँ। हम्म। ठीक है। हम्म। हाँ हाँ। ठीक है।
वेट, वॉर अगर हो जाता है तो उस टाइम पे पोर्टफोलियो खाली नहीं करते हैं, क्योंकि वो टेम्पररी हो सकता है, उसका कॉन्सिक्वेंस क्या होगा वी डू नॉट नो, समझ रहे हो।
ठीक है। हम्म हम्म।
जब रशिया यूक्रेन की वॉर की बात सामने आई तब भी मार्केट ने रिएक्ट किया, पोर्टफोलियो खाली नहीं करते हैं।
हम्म। अच्छा।
अब मैं आपको एक चीज बताता हूँ, यहां पर आपको बैंक निफ्टी कितने परसेंट डाउन दिख रही है?
आठ परसेंट ऑलमोस्ट।
आठ परसेंट। निफ्टी कितने परसेंट डाउन दिख रही है?
छः परसेंट।
अब आप एक काम करो, पिछले तीन साल आ जाओ कोविड से पहले पहले, आप मुझे इतनी बड़ी एक भी कैंडल दिखाओ।
कोविड में तो हो सकती है न्यूज़ ऐसी चल रही थी तब।
कोविड में तो डेफिनेटली मिलेगी, उसके अलावा दिखाओ आप, एक भी दिखी?
नहीं।
नहीं दिखी, ठीक है। यहां पर ये कोविड का फॉल था, समझ रहे हो।
ठीक है।
यहां पर हम 2020 से 2024 में आ गए हैं।
हम्म।
ये कैंडल्स होती हैं रेयर। पांच परसेंट निफ्टी का एक दिन में टूटना, ये साल में एक या दो बार हो सकता है, इससे ज्यादा नहीं होता।
ठीक है अच्छा।
ये बाइंग अपॉर्चुनिटी होती है। किसी ने खरीदा?
अच्छा। खरीदा होगा आपने खरीदा है?
आपने नहीं खरीदा?
नहीं मैंने भी खरीद लिया है थोड़ा।
तो जब मैंने आपको बोला कि यहां पर विभू ने यहां पर इस जगह पे परचेजिंग करी थी, ठीक है, आपने ईटीएफ खरीदा था, उस ईटीएफ ने रिटर्न दे दिए, बिल्कुल दे दिए।
हम्म। भी- बिल्कुल खरीदा था। बिल्कुल दे दिए।
तो कहने का मतलब क्या है कि हमें डरना नहीं है।
ठीक है।
Market always crashes and market always bounce back.
hmm. ठीक है।
We are waiting for the crash. आ जा भाई, इसीलिए मैं अकाउंट में लिक्विड बीस भी रखता हूँ। ये रे,
कि जब भी क्रैश आएगा इसे बेच के हैंड टू हैंड।
हाँ हाँ, इसे बेच के क्या उस वक्त उसका अकाउंट में पैसे ना हो, इसमें होने चाहिए।
हाँ।
ठीक है, तो कोई कहेगा लिक्विड बीस क्या ही रिटर्न देता है, अरे कोई बात नहीं, वो तो इमरजेंसी के लिए।
ठीक है।
अगर डिप मिलेगा उसे हटाओ फिर खरीद लो फटाफट। तो वो जो रिटर्न है ना, अब देखो यहाँ से अगर आप नीचे देखोगे निफ्टी में, निफ्टी ने यहाँ से लेके यहाँ तक कितने परसेंट की रिटर्न दे दी, ये ऑलमोस्ट दस परसेंट की रिटर्न है।
दस परसेंट की।
हम बोलते हैं बारह परसेंट साल में देगी, ये दो चार दिन में आ गया।
तो ये फॉल्स ब्रेकआउट था ना?
सी वो न्यूज है, न्यूज, न्यूज के ऊपर एक कहावत है।
हाँ।
सो कहावत है always sell the news and buy the rumour.
अच्छा।
जैसे अब हमारे होम मिनिस्टर साहब ने जाके बोला कि मार्केट बढ़ेगी, नरेंद्र मोदी ने जी बोला, प्राइम मिनिस्टर ने मार्केट बढ़ेगी, हमारी निर्मला सीतारमन जी ने बोला मार्केट बढ़ेगी, अब दुनिया को पता मार्केट बढ़ेगी, और दुनिया क्या कर रही है, खरीद रही है।
हम्म। हम्म। हाँ हाँ। हम्म।
तो यार कुछ लोग ऐसे होते हैं जो इस चीज का फायदा उठाते हैं। जब सबको पता है यही होना है तो उसके होने के चांसेस थोड़े से कम हो सकते हैं।
हम्म। अच्छा।
अब इन्होंने यहाँ पर क्या किया है, एग्जिट पोल के रिजल्ट क्या थे, दुनिया बहुत सारी एलिगेशंस भी लगा रही है, बट पॉइंट यहाँ पर यह है कि जो न्यूज है, जो अगर सबको पता है, तो ये आपके लिए एक लर्निंग है कि वहां पे कुछ प्रॉब्लम हो सकती है।
हम्म हम्म।
ऑल्दो उस टाइम पे डेटा ऐसा था, मार्केट ऐसा बिहेव कर रही थी कि जा सकती है ऊपर।
हम्म ठीक है।
तो हम price action को गलत नहीं बोल सकते, हम technical analysis को गलत नहीं बोल सकते, बट ठीक है कुछ कहावतें सच हो जाती हैं that always sell the news.
हम्म हम्म।
ये मतलब क्या कि जो सबको पता है तो वहां पे बाय नहीं करना, न्यूज को बाय नहीं करना।
ठीक है।
तो अब एक एग्जांपल देता हूँ, टीवी पर आके आज आजकल पता नहीं कौन कितना टीवी देखता है, मतलब आपको पता है कि टीवी पर आके स्टॉक रिकमेंडेशंस आती हैं, है ना, तो ये कहावत वहीं से चल रही है, सेल द न्यूज.
बिल्कुल आती है। अच्छा।
वो न्यूज पे दिखा रहे हैं ना, ये खरीदो, भेज दो।
हाँ हाँ।
<laughs> तो मैं ऐसा नहीं करता, ऑल्दो मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा, ठीक है, बट जब दुनिया को पता है तो उसके होने की अब उसमें क्या फिफ्टी फिफ्टी परसेंट बढ़ गया तो हाँ जी हमने बोला था, और नहीं बढ़ा तो बात ही नहीं करेंगे उसकी, हो गया नुकसान लोगों का, हो गया, ठीक है।
हम्म। हाँ हाँ। ठीक है।
तो कहने का मतलब क्या है कि आपको अपनी समझ लगानी, ये, ये वीडियो पे हम इतना टाइम क्यों लगा रहे हैं, हमें खुद देखना है भाई। अगर कोई, कोई भी स्टॉक बोलेगा कुछ भी है भाई ये खरीद लो वो खरीद लो, तो आप जाके चार्ट तो लगाओगे, कोई कह रहा है आईटीसी खरीद लो, आपको दिखना तो चाहिए कुछ।
हम्म। ठीक है।
अब ये चार्ट क्या दिख रहा है विभू, खत्म, आपने बता दिया, मैंने थोड़ी बताया।
साइडवेज। हाँ।
तो आपको चार्ट देखते बोलना अरे वाह यार ये शानदार चार्ट है, इसमें पैटर्न बन रहा है, यहां पर क्योंकि पैटर्न देख के चार्ट सुंदर दिख रहा है, ट्रेंड अप दिख रहा है, तो प्रोबेबिलिटी है हाँ पैसा बन सकता है।
ठीक है। ठीक है। ठीक है।
और अगर कोई ऐसा बेकार आपको कुछ दिखता है, एग्जाम्पल एग्जाम्पल क्या लूँ, अभी तो सभी ऊपर जा रहा है। <laughs> ठीक है, स्मॉल कैप शेयर्स होंगे जो नीचे अभी कुछ हो सकता है घुस रहे हो, बट ऐसे पेनी स्टॉक्स होते हैं जिनका कोई दीन ईमान नहीं है।
हम्म।
एग्जाम्पल चल मेरे को याद आ गया, किसी ने नाम लिया था, कोई रिकमेंडेशन नहीं है, बट मैं आपको एक रिकमेंडेशन क्या होगी वैसे ही घुस रहा है। एग्जाम्पल एक पेनी स्टॉक है, ठीक है, क्या दिख रहा है?
अच्छा। डाउन ट्रेंड है। और बहुत गंदा डाउन ट्रेंड है, गैप डाउन गैप डाउन है।
<laughs> ठीक है, सो कहने का मतलब है आपको यहाँ पर आपको बोले इसे यहाँ पे यहाँ पे बोले खरीद लो, खरीदोगे?
तो बिल्कुल नहीं खरीदेंगे।
Yes, that's the problem. So ये होता क्या है कि आप,
अगर कोई एक बार कोई यहाँ बोलता तो सोच सकते थे, फंडामेंटल्स देख के, सारी चीज़ें देख के फिर सोच सकते थे।
हाँ ऐसी कंपनियों के ऐसी कंपनियों के फंडामेंटल भी देखते रहो। मैं आपको कोई बात कर रहा हूँ, ठीक है, तो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि आप चार्ट देखोगे आपको पता लगना चाहिए चार्ट पे कुछ दिख भी रहा है नहीं दिख रहा, ठीक है।
हाँ। हम्म ठीक है।
तो ऑल्दो कोई बोलेगा अरे यहाँ से यहाँ से देखो यहाँ से ऊपर बढ़ना शुरू हो गया, ठीक है, मतलब आपकी अपनी एनालिसिस है, मैं तो बिल्कुल बोलूंगा कि बिल्कुल अवॉइड करो, ठीक है।
हाँ। हम्म ठीक है।
सो हम वापस आ जाते हैं अपने कॉन्सेप्ट पे। तो हम ऐसी चीजें चाहते हैं जिसके बढ़ने की प्रोबेबिलिटी हो, ठीक है। इसके लिए हमने तीन चीजें अभी तक समझी हैं। सबसे पहले हमने समझा था ट्रेंड लाइन, उसके बाद हमने समझा था कि support and resistance क्या होते हैं, तीसरी चीज हमने समझी थी कि ब्रेकआउट, ठीक है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
अब यहां पर मैं अगेन बैंक निफ्टी पर आ रहा हूं, हम price action की बात कर रहे थे, एक ट्रेंड लाइन है।
हम्म ठीक है।
अब यहां पर किसी ने बोला ये टूट गया, तो हमने क्या बोला था, कॉन्फर्मेशन चाहिए।
हम्म। हम्म।
जो भी कैंडल तोड़ रही है उसके नीचे एक आपको क्लोजिंग,
एक और लोअर लो देना पड़ेगा।
हाँ ये आप बोल सकते हो, ठीक है।
हम्म।
तो आप ये बोल सकते हो कि ये कैंडल ने तोड़ा, इसके बाद जो ये इसका लो था कोई दूसरी कैंडल तोड़ दे तो कंफर्म हो गया डाउन ट्रेंड है, फिर तो वो बहुत नीचे तक जा सकती है।
हम्म। हम्म। हम्म, ठीक है।
बट अगर अगली ही कैंडल, ठीक है, उसका लो भी नहीं तोड़ रही, ऊपर आ गई और ये दोबारा से ट्रेंड लाइन के ऊपर आ गई, अब ट्रेंड लाइन के ऊपर आ गई तो विभू आप यहां पर अगर देख रहे हो एक तो ट्रेंड लाइन बन रही है, क्या ऊपर भी आपको कुछ पैटर्न दिख रहा है जहां से प्राइस बार बार गिर रहा है?
हम्म। हम्म हम्म।
क्या इन डॉट्स को भी हम जोड़ दें तो हमारा एक चैनल बन जाता है। क्या बन जाता है?
चैनल।
तो अगर मैं इन डॉट्स को भी जोड़ दूं विभू, ये देखो, तो अगर मैंने इन्हें जोड़ा, हमें क्या करना है, मैक्सिमम डॉट्स को कनेक्ट करने की कोशिश करनी है। तो यहां पर मुझे एक चैनल दिख रहा है, प्राइस ऊपर जाता है नीचे आता है, ऊपर जाता है नीचे आता है, ऊपर जाता है नीचे आता है, तो ये मेरा सपोर्ट है।
हम्म।
जब ये दोबारा से प्राइस इस चैनल के अंदर आ गया तो यहाँ पे कहां तक जा सकता है, इस चैनल के ऊपर तक।
यहाँ तक। चैनल के ऊपर तक।
तो अभी बैंक निफ्टी एक चैनल में चल रही है, ऑल्दो यहां पर इसने तोड़ा, बट ये न्यूज है, ठीक है।
हम्म। हम्म ठीक है।
तो price action न्यूज के टाइम पर नहीं देखना, वॉर हो जाएगा तो फिर price action कोई support and resistance कुछ काम नहीं करेगा, ठीक है।
ठीक है। हम्म ठीक है।
कुछ बहुत ज्यादा गुड न्यूज आ गई इंडिया के लिए तो ये चैनल ऊपर की तरफ तोड़ देगा, भयंकर ऊपर की तरफ, तो कुछ भी हो सकता है।
हम्म हम्म।
फिर क्या होगा, फिर इस चैनल की सिग्निफिकेंस खत्म हो जाएगी।
हम्म। ठीक है।
फिर ये क्या होगा, ये अभी रेजिस्टेंस है, प्राइस ऊपर चला गया, यहाँ पे आके सपोर्ट लेके फिर ऊपर चला जाएगा, ये सपोर्ट बन जाएगा।
अच्छा, फिर ये सपोर्ट बन जाएगा। ठीक है।
सो, अब क्या होता है, ये आपने कंसेप्ट के ऊपर बोला, जैसे हम यहां पर थे, अगर इसने यहाँ पर तोड़ के क्लोजिंग दी, फिर रिट्रेस किया, फिर ऊपर चला गया, अभी ये रेजिस्टेंस है तो रेजिस्टेंस क्या बन जाएगा?
हम्म। हाँ। हम्म। सपोर्ट।
सपोर्ट। जैसे कि अभी हम यहाँ पे खड़े हैं, हमारे लिए सपोर्ट है, बट अगर हम यहाँ पर एक दीवार में ऊपर जो छत है इस पर एक छेद कर दे, तोड़ दे थोड़े से, और सीढ़ी लगा के ऊपर चढ़ जाए, तो हम इसके ऊपर खड़े हो जाएंगे।
हम्म। हम्म। हाँ हाँ। हम्म। हाँ हाँ।
तो जो अभी रेजिस्टेंस है उस पर तो हम जाके खड़े हो जाएंगे, वो सपोर्ट बन जाएगा।
वो सपोर्ट बन जाएगा।
फिर इसी तरीके से हम और ऊपर जाते हैं।
ठीक है।
तो ये होता है सपोर्ट और रेजिस्टेंस का कॉन्सेप्ट।
ठीक है।
सो आई होप इस वीडियो के अंदर हमने बहुत सारे कॉन्सेप्ट आपको बहुत शॉर्ट फॉर्म में इजी वे में समझाने की कोशिश करी है।
हम्म।
यहां पर अभी तक कोई क्वेश्चन?
नहीं।
ठीक है। सो क्वेश्चंस आप लोगों के बहुत सारे हो सकते हैं, आप कमेंट्स में पूछिए, हम ट्राई करेंगे आने वाली वीडियोस में आंसर दें, क्योंकि technical analysis में अभी बहुत सारी चीज़ें बाकी हैं, जैसे कि कैंडल स्टिक्स क्या होती हैं, क्या कुछ कैंडल्स के पैटर्न होते हैं। जब निफ्टी के अंदर ये कैंडल बनी थी, ये कैंडल, तो ये कैसी कैंडल, अभी हमने पिन की बात करी थी, है ना, ये एक हैंगिंग मैन कैंडल है, मैंने नाम दे दिया <laughs> हैमर, हाँ ठीक है, ये हैमर है, ये हैंगिंग मैन है, हो गया कंफ्यूज, एक जैसी है दोनों, है ना, बट ये यहाँ पर नीचे है, ये ऊपर है।
हाँ हाँ। ये तो हैमर भी लग रही है। हैमर मतलब आपने हैमर का भी नाम लिया था ना? अच्छा। ठीक है। और एक जैसी है। अच्छा।
सिमिलरली बैंक निफ्टी में देखें तो भैया ये एक तरीके से ड्रैगन फ्लाई डोजी है, ठीक है।
अच्छा, नहीं पता।
तो उसका क्या, अभी क्या है कि उसका सिग्निफिकेंस है, बट आपको ये समझने को मिलेगा आने वाली वीडियोस में। तो अभी क्या है कि कैंडलस्टिक पैटर्न्स हैं, चार्ट पैटर्न्स हैं, technical analysis में भी बहुत सारी चीज़ें बाकी हैं। तो ये देखो फ्री में आपको सीखने को मिल रहा है, बट यहाँ पर क्या है कि आप अपने नोट्स बनाइए और आने वाली वीडियोस मिस मत कीजिए, क्योंकि ये स्टेप बाय स्टेप जो लर्निंग है ना, ये आपके बहुत काम आने वाली है। देखो ये चीज़ें सीखने के लिए आप सालों भी लगा सकते हो, आप पैसे दे के कोर्सेज भी कर सकते हो, बट फिर भी मुझे नहीं पता कि जिस, देखो मैं यहाँ पे अपने भाई को समझा रहा हूँ, तो जैसे मैं अपने भाई को समझा रहा हूँ, मैं आपको भी एज अ ब्रदर ही ट्रीट कर रहा हूँ, हो सकता है आप भी मुझे अपना भाई समझ के ही इस वीडियो में बैठे हो। तो यहाँ पर ना सीखने का और इंटरेक्शन का जो लेवल है, इससे बहुत सारे लोगों का फायदा हो सकता है। तो आप इन वीडियोस को शेयर करो, लोगों का टाइम बचेगा, पैसा बचेगा। और ये जो चीजें हैं ये विद एक्सपीरियंस आती हैं। मैंने आपको बताया कि मुझे किसी ने समझाया था कि ये ट्रेंड लाइन क्या होती है, support and resistance क्या होते हैं, ये विद द एक्सपीरियंस सीखे। सो आपको ये एक्सपीरियंस फ्री में सीखने को मिल रहा है। So just share this video, अपने तक मत रखिए, अपने लिए नोट्स बनाइए और अपना प्यार देने के लिए आपको सिंपली लाइक ही करना है। और अगर आपके पास अभी तक Demat Account नहीं है जिससे आप stock market में इन्वेस्टमेंट कर सको, trading कर सको, ईटीएफ खरीद सको, म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्टमेंट कर सको, एसआईपी कर सको, तो आप फ्री में जाके अपना Demat Account खुलवा सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएंगे। इसके साथ साथ बहुत सारे ब्रोकर्स अभी आपको रेफरल earn पे भी बहुत अच्छा पैसा दे रहे हैं। आप एफिलिएट मार्केटिंग करके भी पैसा कमा सकते हो। लगभग एक रेफरल का आपको लगभग पाँच सौ रुपये मिल जाता है। तो अगर पाँच सौ रुपये एक रेफरल का मिल रहा है तो आप जाके देखिए, हो सकता है आपकी कुछ एक्स्ट्रा अर्निंग भी हो जाए। कई सारे लोगों का एक्स्ट्रा अर्निंग के लिए भी प्लेटफॉर्म चाहिए होते हैं, तो आप लिंक जो डिस्क्रिप्शन पिन कमेंट में है उन्हें जाके चेकआउट कीजिए और देखिए कौन सा आपको ब्रोकर क्या ऑफर दे रहा है, आपके काफी काम आ सकता है, आपके फ्रेंड सर्कल में काम आ सकता है। सो सवाल है तो कमेंट में पूछिए, हम आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए you go self made, subscribe this channel, click on the bell icon जिससे आने वाली वीडियो आप मिस ना करो। और जो ये विभू के साथ एक प्लेलिस्ट है, इस प्लेलिस्ट को पूरा देख सकते हो, एंड स्क्रीन पर लिंक मिल जाएगा, जाके देखिए, सीखिए, आगे बढ़िए। So see you in the next video, till that time you go self made and जय हिंद।
जय हिंद।